गुरु प्यारी सा संग जी डाके शहर विच एक जिम्मीदार रहन्दा सी, जिस्दा नाम पूमिया सी, ओहो जिम्मीदारता है सी, नालो नाल चोरी दा कामवी करदा सी, पर उसने अपने कार विच लंगर लगा रख्या सी, चोरी करके ओहो जो कुझली आवे, ओहो गरिब्ब पूमिया ने अपने कार विच एक तर्मशाला बनवाई होई सी, अते अठे पहर लंगर चलदा रहन्दा सी, जो कोई उसदे कार आवे तां, रोटी पानी शकायब गैर ना जान देवे इक दिन जीवादा उदार करदे करदे, शिरी गुरु नानक देव जी उस नगर आ गए, अतिक शरीफ आदमी दे कार कोल जा बैठे लोका ने गुरु जी दे पैराते मथा टेकिया, लोका ने केहा, आप जी इत्थे ना बैठो गुरु नानक देव जी ने केहा, कि बस्ती देखकर असी इत्थे बैठ गए हाँ, ता लोका ने दसेया, कि पिंड़ दे चोदरी ने सानु सार्यानु खुकम किता होया है, कि जो भी साद फकीर आवे, उसनु उस दे कार पेजिया जावे गुरु जी ने केहा, कि चलो फेर असी, उस दे कार ही चले चल दे हाँ, आप जी उत्थू उठके, पूमिय दे कार चले गए, पूमिय नुपता लगाता, उसने आके मत्था टेकिया थोड़ी देर बाद, पूमिय ने आके बेंती किती, गुरु जी लंगर त्यार है जी, आप सेवन करो गुरु जी कहन लगे, कि लंगर भी शाक लवांगे, पहला साधे कुझ स्वाला दे जवाब देवो गुरु जी ने पूमिय नुपुच्या, पाई पुर्खा, ए दास, कि तु किर्थ की करदा है, अठे पहर लंगर लगा रखदा है, एह कित्थू गुजारा हुंदा है गुरु जी दे दर्शन करके, पुमिय दा मन पहला ही पवित्तर अति निर्मल हो गया सी, उसने कोई गल ना शुपाई, अते बाबे नानक जी नूँ साफ साफ दस दिता, कि मैं दिन वेले राही डाका मारदा हां, अते रात नूँ चोरी कर लियांदा हां गुरु सैब कहन लगे, फेर ता पाई असी तेरा लंगर नहीं शकांगे, फेर पुमिय ने अर्ज गिती, कि जेकर बाबा जी, तुसी परशाद नहीं खाओगे ता, मेरा कल्यान के में होवेगा गुरु सैब कहन लगे की, पाई एहे काम चड़ेगा, अते तरमदी किर्थ करेगा ता, असी तेरा परशाद शकांगे पुमिय कहन लगा, गुरु जी, एहे कार ता मेरे कुलो शुटनी नहीं, एहे साड़ा काम ता, प्यो दादे तूं, चलिया आ रहा है गुरु सैब ने सोचिया, कि इसने सचो साच आख दिता है, सो गुरु जी, दुबारा कहन लगे, पाई पुर्खा, जेकर साड़े तिन बचन मनने गातां, तेरा परशाद शाकल अमांगे पुमिय ने कहा, गरीब नवाज जी, तुसी हुकम करो, मैं जुरूर मनागा गुरु देव ने कहा, साड़ा पहला वचन है कि तुछ उठ नहीं बोलेगा पुमिय ने कहा, साथ वचन जी, अजेहा ही होवेगा तद गुरु देव जी ने कहा, दुज्जा वचन है, गिरिब्बा दा शोशन नहीं करेगा, नाई हुन्दे वेखेगा तीसरा वचन है, जीस्दा लून खद्दा होवे, उजदे नाल दगा नहीं करेगा पुमिय ने एह तिन्नो वचन, खुशी नाल पालन करने सविकार कर लए गुरु देव ने फिर केहा, पुर हुने जो पोजन सानू कराओगे, ओहो पैसा तुँ महनत करके, कमाके लियाओगे पुमिय ने इस गल लईवी मंजूरी दे दित्ती, अते आप जंगल विच जाके उत्थे वल्लूं बालन दे लाइक लकणियांद गठडा ले आके बजार विच वेच्चिया उसदे मिले दाम वल्लूं रसद ले आके पोजन त्यार करके गुरु देवनु सेवन कराया गुरु देव संतूष्ट होए अते आशिरवाद दित्ता कि तो अड़ा कल्यान जुरूर होवेगा गुरु देवजी दे जान दे कुछ दिना बाद पुमिये नू लंगर चलान लई पैसें दी लोड पई तां ओहो सोचें लगा की हुन पैसा कित्थू प्राबत किता जावे गृबां दा शोशन तां करना नहीं है पुमेद मान विच्च ख्याल आया की राजी दे कर चोरी करां अते माल पैसा चुक के लियावा आप साल दो साल खांदा रहांगा अते नाले फिकीरा नू खवांगा क्योंकि राजी दे करों बहुत माल मिल जावेगा ता फिर रात जान दे राहया नू लुट्टन दी लोड नहीं होवेगी एह सोच के उसने बड़ी चंगी राज कुमारा वाली पुशाक पाई हेरे मोत्या नल जूड़े होए कपड़े पाई सीज ते दस्तार सजा के अधी रात वेले राजे दे महला वल चाल पेया महला दी डूड़ी ते जाके खड़ा होया संत्रे ने रोकिया अते पुछेया की तू कौन है इस वेले किदर जा रिया है पूमिये नू बाबे नानक जी नाल किता बजन याद आया कि हमेशा साच बोलना है उसनू सोचा विच पाद इता पर उसने साच बोलन दा दिरड इरादा किता होया सी कुछ गुस्य विच आखन लगा कि मैं चोर हाँ संत्रिया ने जदूजदा लबास देख्याता ओहो ठठंबर गे की मता कोई राज कमारी ही न होवे ते जेकर इसनू अंदर जान ना दिताता काल्दों नोकरीतों शुट्टी हो जावेगी ता उन्हाने अंदर लगा दिता अंदर जाकी हुण पूमिया सोचदा है की राजे दे तोसे खान दी पाल किती जावे होले होले लबदा लबदा ओह खजानने वाले कमरे विच पोँच गया जिते राजे दे अते राणिया दे अनेक तरा दे बस्तर ते ग्याने रखे होये सान उसने शांट शांट के सोने बस्तर अते वड़् मुल्ले ग्याने दी गठडी बन लिती इक बर्तन विच उपरले पासे राजे लई चूरन रख्या होया सी उसनु चुक के विखल लगा की एह की चीज है इस तरह तां उस वस्तु दा पता ना लगया की वस्तु है की किस कम आवेगी उसने उसनु उंगली नाल लबेड के मुँ विच पा लई सुआद चक्खिया उस दे विच लून भी मिलिया होया सी जदू लून दा सुवाद आया उसनु गुरु नानक देवजी दा दुज्जा बचन याद आया की किसे दा लून खा के हराम नहीं करना सोची पै गया अते सारे बस्तर गैने आदी चाड के खाली हाथ बाहर निकल गया दुज्जी स्वेर जदू राजे ने अपने खजाने वाल निगा मारीता की वेखदा है की उत्ते सारा समान खिलर्या पया है कुछ गठडियां बनिया पैया हान उसने समान चेक किता पर कोई भी गैना आदी गुम नहीं सी ओ हरान होया अते समझया की कोई चोर आया है उसने चोरी कित्ती है पर समान सारा एथे ही चाड गिया है राजे ने संत्रिया नू बलाया अते पुछिया दसो एथे रात नू कोण आया है साच साच दसो दरवाना ने अर्ज कित्ती राजा जी एक आदमी आया सी जिसने बड़े चंगे बस्तर पहने होए सान गैने भी पाए होए सान दरवाज्य दे अंदर जान लगा असी उसनों पुछिया तू कौन है किते जा रहा है किस वक्त रात नू किसनों मिलना है उसने कहा पाई मैं चोर हाँ उस दे पहरावे वाल वेख के असी कहा कि यह सानू मजाक करदा है चोर नहीं हो सगदा कोई राज कमार होवेगा असी अंदर जान दिता राजा जी होरता कोई नहीं हाया राजे ने कहा उस आदमी दी तलाश करो तिन दिन नगर विच टंडोरा फेरदे रहे पर चोर दा कोई पता ना लगा ता राजे ने हुकम कर दिता कि जोवी बदमाश अते नकम्मे लोग हान उनानू मार कुट के पता करो चोर कोण है इसे तना होया राजे दे बंदे गरिबबा अते नकम्मे बंद्यानू फाड के मारन कुटन लगे चून चून के पैड़े बंद्यानू मार दे कुट दे गए गल सारे फैल गई पूम्ये नू भी पता चल गया उसनू गुरु नार्ग देवजी दा तिज्जा बजन याद आया कि पाई गरिब मार नहीं करनी ओह सोचन लगा कि राजे वलनू जो गरिबबा नू मार कुट पुवाई जा रही है एही मेरे करके ही है उसने राजे कुट जा के बेंती किती राजा जी इना गरिबबा नू छाड़ देओ तो अड़ा चोर तां मैं हाँ मेरे कुट पुषगिश कार लवो राजे ने बाकी सारे लोग शट दिते अते पुम्य नू बठा लेया राजा हुन पुषदा है पाई दास जे तु चोर है तां मेरे तोसे खाने विच चोरी करदा करदा समान बान के खाली हत क्यों चला गया उस समय तेरे मान विच की आया पुम्य ने कहा सुनो राजा जी मिन्नू पूरा गुरु मिलिया है राजा पुषदा है ओहु केडा है उसने कहा गुरु नांक देव जी हान जिना ने मिन्नू तिन बचना उत्ते पूरा उत्रन ली आख्या सी उस्तो बाद पूमिय चोर ने सारी वारता सुनाई अते समान शड़ जान चोरी ना करंदी गल दसी ता राजा हैरान रह गया राजे ने पूमिय नू शाबस दिती अते केहा की बलिहार हां तेरे ते जिसने गुरु जीदे बचन नू दिर्टा ना दुमाया है तेरा गुरु तान है जिसने ऐसा उपदेश दिता अते तान है तुँ जिसने निश्चे नाल गुरु जीदे उपदेश नू नू नूबाया है अपनी जान खत्रे विच भी पा के गुरु बचना ते पूरा उत्रिया है इस्तों बाद पूमिय ने चोरी आदी बिल्कुल ही छाड़ दिती संतना दे कर्म करन लगगा नाम जप्पे अते लंगर लाया करे राजे नूमी ता रमशाला बनाऊन लई आख्या ता रमशाला विच किर्तन होन लगगा लंगर चलन लगगे पूमिय उत्ते राजा इनना खुश होया की उसनू अपने वजीरा विच थाँ दे दिती सो सासंगे जी इस विडियोन लाइक करो शेर करो अते कमेंट बॉक्स विच तान तान शिरी गुरू नान के देव जी जुरूर लिखो